नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम DataInterpretation के क्वेश्चंस कराने वाले हैं। आप लोगों को पता है डेली प्रैक्टिस के लिए हम टीआई के क्वेश्चंस करा रहे हैं और वो भी हमने शुरुआत की है जो 2021-22 के अंदर जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको ले रहे हैं। ओके, तो आज के इस वीडियो में हम 26 November 2021 को कॉमर्स वाले बच्चों का जो पेपर था उसके अंदर जो डीआई के क्वेश्चंस आए थे उसको कराने वाले। ओके, और वो भी फ़र्स्ट Shift में थे। ओके, तो सबसे पहले दोस्तों वीडियो को लाइक करते रहिए, अपने दोस्तों को शेयर करना नहीं भूलना है एंड इस चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस चैनल पर जो भी वीडियोस डाले जाते हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। ओके, और कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दिया करिए कि आपको कैसे वीडियोस लग रहे हैं। ओके, और डीआई के क्वेश्चंस अब आपको मतलब कि आप किस तरीके से इजीली सॉल्व कर पा रहे हैं कि नहीं पा कर पा रहे वो भी मुझे बताते रहिए ताकि मुझे पता चले कि आपका भी लेवल कितना रहा है। ओके, और जो बच्चे बोल रहे हैं कि मैम शुरुआत से मतलब कि बेसिक से कराओ, तो टीआई का जो यूनिट है वो हम बेसिक से कराने वाले, ये सिर्फ आपके PYQs टैली आपकी प्रैक्टिस के लिए। ओके, अदरवाइज आपको यूनिट वाइज जब हम पढ़ाएंगे तब आपको बेसिक से डीआई समझाएंगे। ओके, चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं हर बार बता दी हूँ कि सबसे पहले इंस्ट्रक्शन को पढ़ना है, उसके बाद टेबल को समझना है और उसके बाद ही हमें कहाँ पर जाना है, क्वेश्चन की ओर जाना है। ओके, सबसे पहले इंस्ट्रक्शन को पढ़ लेते हैं। सारणी को ध्यानपूर्वक पढ़िए व प्रदत्त प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ओके, डाटा के जो भी क्वेश्चन के दिए हुए हैं उसके उत्तर देने हैं आपको। और निम्नलिखित सारणी में मतलब कि टेबल में चार वर्षों के दौरान पांच देशों का कुल आयात व निर्यात, ओके, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट दिया हुआ है। ओके, वो भी करोड़ रुपए में दिया हुआ है। ओके, और आयात का मतलब है आई मतलब कि इंपोर्ट, इंपोर्ट, ओके, और ई मतलब एक्सपोर्ट निर्यात, तो ई इसका मतलब है। ओके, बस इतना था आपको और इंस्ट्रक्शन के अंदर। अब टेबल को समझ लेते हैं। यहाँ पर ईयर दिया हुआ है, ओके, 2017, 18, 19, 20, और देश दिए है P Q R S T. Okay, इसके बाद यहाँ पर आई का मतलब क्या होगा, आयात मतलब इंपोर्ट, और ई का मतलब होगा एक्सपोर्ट मतलब कि निर्यात। ओके, यहाँ पर उनके आंकड़े दिए हुए हैं करोड़ रुपए में। ओके, बस ये टेबल था आपको। अब चलते हैं क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन कह रहा है, यहाँ पर फर्स्ट नंबर लिख देना। ओके, तो पहला क्वेश्चन कह रहा है कि किस वर्ष में अधिकतम निर्यात हुआ है, किस वर्ष में, तो हर साल की बात की, की गई है। ओके, मूल रूप से हर साल का निर्यात हमें देखना है, वो भी क्या देखना है, कहाँ कौन से ईयर में सबसे ज़्यादा निर्यात हुआ है। तो अब क्या करेंगे, ईयर के बाद यहाँ पर निर्यात मतलब ई है, तो इस यहाँ पर इसको देखना है, यहाँ पर इसको देखना है, यहाँ पर इसको देखना है और यहाँ पर इसको देखना है। ओके, इन सभी का टोटल लगा लो और जिनमें भी सबसे ज़्यादा मतलब निर्यात हुआ है वही आपका करेक्ट आंसर होगा। ओके, बहुत इजी क्वेश्चन थे, तो आप खुद भी पांच क्वेश्चन करने के बाद खुद ही बता पाएंगे कि आपको डीआई कैसा लगा था। ओके, वो बताना नहीं भूलना है इस बार। ओके, चलिए छः छः दो आठ हुए, आठ आठ सोलह सोलह एक सत्रह, यहाँ पर सात आए और यहाँ पर एक आ गए, तीन एक चार चार दो आपके हो जाए गए छः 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 तीन नौ नौ दो ग्यारह ग्यारह तीन चौदह, एक सौ सैंतालीस आए आपके किसके, दो हज़ार सत्रह के। ओके, देखिए डायरेक्टली क्वेश्चन आपका निकल रहा है यहाँ पर। ओके, अब देखो दो एक तीन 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 पाँच आठ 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 सोलह सोलह तीन उन्नीस उन्नीस और यहाँ पर एक तीन एक चार चार तीन सात सात दो नौ नौ दो ग्यारह ग्यारह तीन आपका हो जाएगा चौदह, मतलब दो हज़ार अट्ठारह के कितने हैं, एक सौ उनचास। ओके, अब उन्नीस के देखते हैं तो छः सात हो गए, बारह तेरह तेरह छः हो गए आपके उन्नीस उन्नीस एक बीस बीस तीन तेईस। ओके, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर two, two plus three five, five three eight, eight plus three ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तेरह दो पंद्रह, एक सौ तिरपन हो गए आपके किसके, दो हज़ार उन्नीस के। ओके, उसके बाद देखते हैं दो हज़ार बीस के, दो चार छः छः चार दस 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 बीस, यहाँ पर ज़ीरो, यहाँ पर two, two three five, five three eight, eight three ग्यारह, ग्यारह तीन हो जाएंगे आपके चौदह, चौदह दो हो जाएंगे सोलह, एक सौ साठ। ओके, हो गया। अब यहीं से आंसर मिलेगा। क्या पूछा गया है, किस वर्ष में अधिकतम निर्यात हुआ है, मतलब एक्सपोर्ट क्या कौन सा सबसे ज़्यादा हुआ है। तो यहाँ पर देखो सबसे ज़्यादा कहाँ है, दो हज़ार सत्रह में है एक सौ सैंतालीस, दो हज़ार अठारह में एक सौ उनचास, दो हज़ार उन्नीस में एक सौ तिरपन और दो हज़ार बीस में है एक सौ साठ। कौन सा ज़्यादा है, आप बोलोगे एक सौ साठ, मतलब कि दो हज़ार बीस के ईयर के अंदर जो निर्यात हुआ था वो सबसे ज़्यादा था। ओके, तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या बनेगा भाई, D is the correct answer. देखो बिना कैलकुलेशन के टेबल में ही कैलकुलेशन कर दी हमने। ओके, चलिए उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है एस और टी देश द्वारा 2017 से 2020 के दौरान किए गए निर्यात के अनुपात का पता लगाइए। क्या बोला यहाँ पर आपको, यहाँ पर बोला देश एस और देश टी, इन दोनों के मतलब के जो भी निर्यात की बात हो रही, निर्यात कहाँ पर है, निर्यात का मतलब एक्सपोर्ट है, तो यहाँ पर एस का निर्यात यहाँ पर इस तरीके से है, टी का निर्यात है यहाँ पर। ओके, अब इन निर्यात का भी क्या करना है, अनुपात लगाना है, अनुपात पता करना है। मतलब अनुपात का मतलब क्या होगा, रेशियो तय करना है। रेशियो का मतलब क्या होगा, एस और टी का रेशियो निकालना, तो एस रेशियो टी इस तरीके से लिखा जाता है, या तो फिर एस डिवाइडेड बाई टी, बस यही करना है। तो अब एस के निर्यात की बात हो रही तो सबसे पहले इसका कैलकुलेशन करो। तो चलिए एस का करते हैं, twenty eight plus twenty eight, okay, plus आपके हो गए twenty one plus thirty two, okay, यहाँ पर सिर्फ निर्यात, ओके, यहाँ पर टी का लगा लेते हैं, thirty one plus thirty three plus two three plus two eight, okay. अब इसका सम कर दो, आठ आठ सोलह, सोलह एक सत्रह, सत्रह दो उन्नीस, ओके यहाँ पर आ गए एक तीन, तीन दो पाँच, पाँच दो सात, सात तीन दस, एक सौ नौ आ गए। ओके अब देखते हैं एक तीन चार, चार तीन सात, सात सात चौदह, एक पंद्रह, पंद्रह का पाँच, यहाँ पर एक तीन एक चार, चार तीन सात, सात दो नौ, नौ दो ग्यारह, कितने हुए एक सौ नौ बटे एक सौ पंद्रह। ओके एक सौ नौ बटे एक सौ पंद्रह। अब देखो अभी यहाँ से कुछ कटेगा तो आपको आगे प्रोसेस करनी, पहले ऑप्शन की ओर देख लो, यहाँ से आपका आंसर बन रहा है नहीं बन रहा है तभी आपको काटने की कोशिश करनी है। ओके इसका मतलब देखो ये रेशियो हमारा इस तरीके से भी लिखा जाता है, मैंने बताया इस तरीके से, और दूसरा इस तरीके से, मतलब एक सौ नौ रेशियो एक सौ पंद्रह इस तरीके से भी लिख सकते हैं। ओके तो यहाँ पर देखो कौन सा आंसर है, A is the correct answer. Okay बहुत इजी था ना कैलकुलेशन, सिर्फ सम ही करने की कैलकुलेशन है। ओके सभी में। चलो क्वेश्चन नंबर थ्री है, पी देश के लिए औसत निर्यात और औसत आयात के बीच का डिफरेंस, अंतर का पता लगाए, मतलब डिफरेंस निकालना। अब पी की ओर चल देते हैं, जो दिया है वहीं पर जाना है टेबल पर। ओके अब देखो औसत निर्यात, एवरेज एक्सपोर्ट और एवरेज यहाँ पर क्या है भाई इंपोर्ट, यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक है एवरेज। ओके यहाँ पर एवरेज लिख देना, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक है। चलो एवरेज आपको निर्यात और एवरेज आपको आयात आयात निकालना है। ओके तो देखिए पी का यहाँ पर हम बॉक्स में लगा लेते हैं आयात को, ओके इंपोर्ट को लगा देते हैं। ओके और राउंड में कर देते हैं निर्यात, मतलब के एक्सपोर्ट को कर देते हैं। चलो अब यहाँ पर हम सबसे पहले इंपोर्ट करेंगे। इंपोर्ट में क्या है, twenty five plus twenty four plus twenty eight plus twenty two. Okay अब देखो क्या बताया, एवरेज निकालना है तो कितनी है, एक दो तीन चार है, चार से हमें क्या करना होगा, डिवाइड करना होगा, बस आपका एवरेज यहाँ पर निकल जाएगा। चलिए पहले सम कर लेते हैं, पाँच चार नौ, नौ आठ कितने होंगे, सत्रह, सत्रह दो उन्नीस, उन्नीस का नौ और यहाँ पर एक दो एक तीन दो पाँच सात नौ, निन्यानवे डिवाइडेड बाई फोर कितने आएंगे, निन्यानवे डिवाइडेड बाई फोर तो चार दूनी आठ, यहाँ पर एक नौ चार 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 सोलह हो जाएगी, यहाँ पर थ्री। अब देखो आगे भाग नहीं चल रहा है, जीरो लगा लो, पॉइंट लगा लो, उतार लो जीरो को, सात चौक अट्ठाईस हो गए आपके, यहाँ पर दो आए। ओके अभी भी आगे से एक जीरो उतार लो नीचे के, पाँच चौक बीस, ओके यहाँ तक इनफ हो गया, जीरो जीरो आ गए नहीं यहाँ बस शेष। चलो चौबीस पॉइंट पचहत्तर, twenty four point seventy five, ये आपका आई का मिल गया, किसका मिल गया, आई का। अब ई का, ई मतलब ई एक्सपोर्ट है ना, एक्सपोर्ट का लगा देते हैं, एवरेज निकालते हैं, thirty plus thirty two plus thirty six plus thirty two, ओके, डिवाइडेड बाई कितने होंगे, फोर है, एक दो तीन चार, चार से डिवाइड कर दो। ओके, अब देखो दो छः आठ, आठ दो दस, दस की शून्य, यहाँ पर वन, तीन चार, चार तीन सात, दस तेरह, एक सौ तीस बटे चार। कैसे करोगे, एक सौ तीस बटे चार, देखो छोटे बच्चों की तरह ऐसे भी कर सकते हो और डायरेक्टली भी कर सकते हो। ओके, चार तीन बारह हो गए, यहाँ पर एक हो गया, दस हो गए, चार दूनी आठ हो गए, यहाँ पर दो आ गए। अब देखो आगे कुछ है नहीं तो पॉइंट लगा लो, जीरो लगा लो, नीचे उतार लो, पाँच चौक बीस हो गए आपके। ओके, जीरो जीरो। अभी क्या मिला, thirty two point five. Okay, thirty two point five को पचास भी पीछे लग सकते हो। ओके, चलिए अब क्या करना है हमें, ये आपको ई मिल गया, अब इन दोनों का क्या करना है, अंतर पता करना है, डिफरेंस निकालना है, निकाल लीजिए difference. Okay, difference is equal to क्या करोगे भाई आप, ई में से आई को माइनस करेंगे। ई कितना है, thirty two point five, okay, minus twenty two, twenty four point seventy five. Okay, अब देखो यहाँ पर पॉइंट के बाद दो अंक है तो यहाँ पर दो लगाने होंगे तो ज़ीरो लगा लो। अब देखो दस में से पाँच जाएंगे तो कितने रहेंगे, पाँच रहेंगे। यहाँ पर चार आ गए, चार में से सात जाएगा नहीं, चौदह में से सात जाएगा तो सात रहेगा। ओके, पॉइंट लगा लो, पॉइंट आया तो यहाँ पर एक, एक में से चार नहीं जाएगा तो ग्यारह, ग्यारह में से चार जाएगी तो सेवन, और यहाँ पर दो, दो में से दो जाएगा तो जीरो, जीरो लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो आंसर क्या आया आपका, seven point seventy five. Okay, ये आपका correct answer, B is the correct answer. Okay, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि किस वर्ष में न्यूनतम औसत आयात हुआ है, न्यूनतम एवरेज आयात की पूछा गया है। ओके, तो चलिए अब वर्ष की बात हो रही है, आयात की बात हो रही है। ओके, आयात में आई को देखना है हर एक में। ओके, अब इनका एवरेज निकालना है तो क्या करोगे, तो सबसे पहले पहले कैलकुलेशन करनी होगी इन सब की, है ना, उसके बाद हम क्या करेंगे, एवरेज निकालेंगे। ओके, चलिए दो हज़ार सत्रह का कर लेते हैं। दो हज़ार सत्रह में कितना था, twenty five plus twenty eight plus twenty four plus twenty two plus twenty six. Okay, divided by कितने होंगे, एवरेज निकालने हैं आपको, है ना। तो यहाँ पर आ, कितने आएंगे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच देश है तो डिवाइडेड पाँच। ओके, अब इसकी कैलकुलेशन करो, पाँच आठ तेरह, तेरह चार हो जाएगा सत्रह, सत्रह दो उन्नीस, उन्नीस छः पच्चीस, पच्चीस के पाँच, यहाँ पर दो, दो चार छः आठ दस बारह। ओके, एक सौ पच्चीस डिवाइडेड बाई फाइव क्या हो गया, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस आ गया आपका पच्चीस, ये एवरेज आ गया किसका, दो हज़ार सत्रह का। ओके, चलो जी, अब दो हज़ार अट्ठारह की बात करते हैं। दो हज़ार अट्ठारह में अब देखो यहाँ पर चार ईयर करना पड़ेगा, चार ईयर है तो ओके, तो दो हज़ार अट्ठारह में चले जाते हैं, कहाँ पर है, यहाँ पर। Okay, twenty four plus twenty six plus twenty eight plus eighteen plus sixteen, okay, divided by five.
चलो भाई इसका टोटल करो, छः चार दस आठ अट्ठारह, अट्ठारह आठ छब्बीस, छब्बीस छः बत्तीस, यहाँ पर दो तीन, तीन दो पाँच सात नौ दस ग्यारह, okay divided five five, okay पाँच दूनी दस, यहाँ पर पाँच दूनी दस, ओके अभी कितने बचे, दो बचे, पॉइंट लगा लो, पाँच चौक बीस, ओके आप लोग इसका छोटे बच्चे वाला ट्रिक यूज़ कर सकते हो, ओके अभी मैं डायरेक्टली करवा रही हूँ, okay twenty two point four, okay ये आपका आंसर आ गया, किसका आया, दो हज़ार अट्ठारह का, ओके दो हज़ार उन्नीस का करते हैं, दो हज़ार उन्नीस का कितना है भाई, दो हज़ार उन्नीस यहाँ पर है, twenty eight plus twenty nine plus thirty two plus sixteen plus twelve divided by five, okay चलो आठ नौ सत्रह, सत्रह दो उन्नीस, उन्नीस छः पच्चीस, पच्चीस दो सत्ताईस, यहाँ पर सात, यहाँ पर तो दो चार छः, छः तीन नौ दस ग्यारह, एक सौ सत्रह divided by five five, okay चलो पाँच दूनी दस, अभी सत्रह आया, पाँच तीन पंद्रह, ओके तो रहा कितना, दो बचे, ओके पाँच चौक बीस, तेईस पॉइंट चार, ओके ये किसका आया, दो हज़ार उन्नीस का आया, ओके ये एवरेज आया दो हज़ार उन्नीस का। अब चलते दो हज़ार बीस का देखते हैं, दो हज़ार बीस में कहाँ पर है, यहाँ पर है import, okay twenty two plus twenty six plus twenty eight plus twenty three plus twenty one, okay divided by five. चलो जी इसको करो, छः दो आठ, आठ आठ सोलह, सोलह चार बीस, यहाँ पर ज़ीरो दो, दो दो चार छः आठ, ओके दो चार छः आठ दस बारह, एक सौ बीस पाँच, ओके चौबीस पंजे एक सौ बीस is equal to twenty four, okay ये आपका आया दो हज़ार बीस का। अब देखो क्या पूछा है, न्यूनतम पूछा है, न्यूनतम एवरेज आया कहाँ पर दिख रहा है, तो देखिए सबसे कम कहाँ पर दिख रहा है, दो हज़ार अट्ठारह में, देखो बाईस पॉइंट चार है ना, यहाँ पर तेईस पॉइंट चार, यहाँ पर चौबीस है, यहाँ पर पच्चीस है, सबसे कम कहाँ पर है दो हज़ार अट्ठारह में, तो बीस द करेक्ट आंसर है ना, बहुत इजी फटाफट से हो जाती है, तो मैं बोलने रहती हूँ इसलिए इतना टाइम लगता है, ओके वरना आप खुद करोगे तो इतना टाइम नहीं लगेगा। चलो क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है 2019 से 2020 के दौरान किस देश के लाभ में अधिकतम प्रतिशत वृद्धि हुई है। ओके अब देखो लाभ प्रॉफिट के बारे में, प्रॉफिट में सबसे ज़्यादा भी परसेंटेज वृद्धि कौन से देश के अंदर हुई है, कौन से देश को हुई है, ओके ये पूछा गया। अब देखो प्रॉफिट कहाँ से ढूंढना है, तो यहाँ पर आपको देखो यहाँ पर दिया हुआ है, ओके तो profit is equal to export minus import, okay हम यहाँ पर लिख देते हैं profit is equal to export minus import, okay बस ये करना है आपको, और उसके बाद आपको प्रतिशत वृद्धि निकालनी होगी। 2019 और 2020 की बात हो रही। अब देश की देखो कितने देश है, P P Q R S है, ओके अगर अगर आप सारे देश की करोगे तो अभी कोई दिक्कत नहीं, ओके आपके पास टाइम रहता है तो सारे देश की कर सकते हो, अदरवाइज आप ना यहाँ पर जो देश दिए है इतने देश की ही करो, ओके तो देखो पहले सबसे पहले पी की करते हैं, तो पी में देखो ई कितना है, उन्नीस का, सबसे पहले उन्नीस का करेंगे। यहाँ पर दो पार्ट में मैं डिवाइड कर देती हूँ कि ताकि दिक्कत ना हो। ओके, ये पार्ट होगा आपका दो हज़ार उन्नीस का और ये होगा आपका दो हज़ार बीस का। ओके, अब देखो दो हज़ार उन्नीस का यहाँ पर डिफरेंस पहले निकालना पड़ेगा, है ना। ई माइनस आई है तो ई में से आई माइनस करो तो थर्टी सिक्स में से thirty six minus twenty eight कितना होगा, thirty six minus twenty eight is equal to दो छः आठ। ओके, ये आठ हो गया दो हज़ार उन्नीस का। अब देखो ये भी पी की बात हो रही है दो हज़ार बीस में, बत्तीस माइनस बत्तीस minus twenty two is equal to कितने होंगे, दस होंगे। बस ये करना है। उसके बाद हम इसका डिफरेंस निकालेंगे बिकॉज हमें वृद्धि प्रतिशत में देखनी, वो आगे बताएंगे। ओके, अब क्यू की बात करते हैं। देखो क्यू में क्या है, सैंतीस माइनस ट्वेंटी नाइन कितना होगा, आठ होगा। ओके, यहाँ पर दो हज़ार बीस में कितना है, चौंतीस minus twenty six. Okay, is equal to कितने होंगे, आठ होंगे। ओके, अब देखो पी के बाद क्यू के बाद आर आता है, आर में क्या है, thirty two, thirty six minus thirty two is equal to कितने होंगे, चार। ओके, यहाँ पर दो हज़ार बीस में क्या है, चौंतीस माइनस ट्वेंटी एट कितने होंगे, छः होंगे। ओके, अब बात करते हैं एस की बात करते हैं। एस में कितने आएंगे, ट्वेंटी वन माइनस सोलह मतलब पाँच। ओके, यहाँ पर थर्टी टू, एस में thirty two minus twenty three कितने होंगे आपके, सात ग्यारह। ओके, ग्यारह ही होगा ना, सात दो नहीं, सात दो नौ होंगे, सॉरी नौ। ओके, सात दो नौ। ओके, अब देखो यहाँ पर सारा कुछ क्लियर हो गया, यहाँ पर कोई दिक्कतें नहीं आ रही ना भाई, देख लेना। तेईस बत्तीस सात सात दो नौ। ओके, यस कंप्लीट है। ओके, अब देखो टी का निकालना है तो निकाल लो, वरना नहीं चलेगा। ओके, अगर आपको सबका पूछा होता तो आप इस तरीके से कर सकते थे, लेकिन मैं आपको कुछ समझाना चाहती हूँ इसलिए टी का भी निकाल लेती हूँ। Okay, twenty three minus twelve is equal to कितने होंगे, ते बारह, तेईस में से बारह जाएंगे तो ग्यारह रहेंगे, और यहाँ पर टी इज इक्वल टू इक्कीस, अट्ठाईस में से इक्कीस को माइनस करना है, कितने रहेंगे, इक्कीस माइनस सात। ओके, अब ये निकाल लिया आपने, सबका क्या निकाला, प्रॉफिट निकाला सबका। ओके, दो हज़ार बीस और दो हज़ार उन्नीस दोनों का। अब हमें क्या पूछा है कि प्रॉफिट भी किस में देखना है, अधिकतम प्रतिशत वृद्धि की बात हो रही है। ओके, प्रतिशत परसेंटेज वृद्धि की बात हो रही है। ओके, तो अब हमने क्या बताया था आपको, जब भी प्रतिशत वृद्धि ऐसा सब अकेला प्रतिशत निकालना है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन प्रतिशत वृद्धि या कमी होती है तो आपको पहले दोनों ईयर का क्या, पिछले ईयर की तुलना में अगले ईयर को क्या करना है, उनका डिफरेंस निकालना है, उसके बाद हम प्रॉफिट निकाल, सॉरी उसके बाद परसेंटेज निकालते हैं। ओके, तो उसके लिए क्या करोगे आप, पहले पी का देखते हैं। तो देखो पहले क्या करेंगे, इन दोनों का दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस का क्या करेंगे, डिफरेंस निकालो। तो दस में से आठ जाएगा तो कितना रहेगा, दो रहेगा। अब डिवाइडेड बाय कितने करेंगे, किसकी तुलना में वृद्धि हुई है, तो दो हज़ार उन्नीस की तुलना में दो हज़ार बीस में वृद्धि हुई है, तो जिसकी तुलना में हुई है मतलब कि आठ थे और दो बढ़े। ओके, तो आठ को हम कहाँ रखेंगे, नीचे की ओर रखेंगे। वृद्धि जिसकी तुलना में हुई है उसी को हम नीचे रखते हैं, ओके। अब इंटू हंड्रेड, बस कुछ नहीं करना, सॉरी, ओके, यहाँ पर हंड्रेड। अब देखो चार दूनी आठ और पच्चीस चौक सौ, ओके, यहाँ पर आ गए आपके पच्चीस प्रतिशत, ओके। अब इसी तरीके से क्यू का निकालो, क्यू में देखो कितना डिफरेंस आ रहा है, आठ आठ, देखो आठ और आठ दोनों सेम हो गए, मतलब कि वृद्धि हुई नहीं, ओके, इक्वल है दोनों, वृद्धि हुई नहीं, तो क्यू तो आपका यहाँ से ही गया भाई, ओके, गया काम से क्यू। अब इसके बाद पी क्यू आर आता है, आर की बात करते हैं, यहाँ पर देखो वृद्धि हुई, यस हुई, ऑफकोर्सली यहाँ चार थे तो दो बड़े हैं, ओके, तो डिफरेंस दो मिल रहा है, दो डिवाइडेड बाई किसकी तुलना में हुई, तो 2019 की तुलना में चार की तुलना में छः बड़े हैं ना, तो चार को नीचे रखेंगे इंटू हंड्रेड, ओके, पच्चीस चौक हो गए आपके सौ और पच्चीस दूनी पचास हो गए, ओके, पचास प्रतिशत यहाँ पर आर में आए। अब एस की बात करते हैं, एस में देख लो भाई वृद्धि हुई, बिल्कुल हुई है, कितनी हुई, यहाँ पर पाँच थी, यहाँ पर नौ हुई, चार बढ़ गया है ना, तो डिफरेंस पहले कितना निकला, चार निकला, और किसकी तुलना में, तो पाँच की तुलना में वृद्धि, तो पाँच इंटू हंड्रेड, ओके, बीस पंजे आपके हो गए सौ और चालीस, सॉरी बीस चौक हो गए आपके अस्सी प्रतिशत, ओके, ये आपका एस का मिल गया। अब टी का देखो, टी में देखो यहाँ पर ग्यारह है और यहाँ पर सात है, तो मतलब यहाँ से यहाँ 2020 में आए तो हमें लॉस हुआ, प्रॉफिट तो हुआ नहीं यहाँ पर, है ना। तो वृद्धि, वृद्धि का मतलब क्या होता है कि आपको इंक्रीज होना, ये तो इंक्रीज नहीं डिक्रीज हुआ है ना, डिक्रीज हुआ है तो इंक्रीज हुआ नहीं है, तो ये तो आपका वैसे भी चला जाता अगर आपके ऑप्शन में होता तो, ओके, है तो नहीं, लेकिन मैं आपको बता देना चाहती कि इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं तो ऐसे देखना, ओके। चलिए अब आपको अधिक अधिकतम की बात की गई तो अधिकतम कहाँ पर है, पच्चीस पचास अस्सी, तो अस्सी वाला आपका करेक्ट है, S is the correct answer, D is the correct answer, okay. चलो जी, तो ये थे पांच क्वेश्चन। आई होप आप लोगों को अच्छे से समझ में आए होंगे कि इतने इजी क्वेश्चन थे, आप खुद भी सोच सकते हैं ना, जिनको डीआई बहुत ही हार्ड, बहुत ही मतलब कि हार्ड लग रहा है, वो लोग डेली प्रैक्टिस करिए, आपको बहुत ईजी लगेगा। और आप आ, मतलब कि जो टाइम में आप डीआई अभी लगाते हो ना, अगर प्रैक्टिस करोगे तो उससे भी आधे, मतलब कि आधे टाइम में आप लगा पाओगे। अगर मान लो कि अभी आपको तीस मिनट लगता है डीआई को सॉल्व करने के लिए, अगर डेली प्रैक्टिस रही ना तो आप ना पंद्रह मिनट में लगा पाओगे, ओके। और डेली बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस रही तो आपको पाँच मिनट में पाँच क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे, ओके। तो हमें यहाँ तक पहुँचना है, पाँच मिनट तक पहुँचना, ओके। इसलिए डेली प्रैक्टिस के लिए मैं यहाँ पर आपको डीआई करवाती हूँ, ओके। तो वीडियो को लाइक करते जाना, अपने दोस्तों को शेयर करना है एंड चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, ओके। और आपकी जो फीडबैक है, कमेंट है, आपके कमेंट मेरे लिए फ्यूल का काम करता ही, तो कमेंट प्लीज़ ज़रूर करिए। आपको डीआई अब कैसा लग रहा है, हार्ड लग रहा है, इजी लग रहा है, मॉडरेट लग रहा है, ओके, इसका फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, ओके। तो चलिए बाय बाय, टेक केयर यू, जय श्री कृष्णा।